दोस्तो नमस्कार है दोस्तो जो लोग मुंबई में रहते हैं या मुंबाइच से बाहर रहते हैं और मुंबई में काम करते हैं उनको मालूम है कि मुंबई में ट्रवल करना कितना मुश्किल है मौनी में अगर आपको साउथ मुंबई में आफिस में जाना हो तो आपको लोकल ट्रेन या बसेस का या अपनी गाड़ी से जाने का ही सहारा रहता है अगर आप लोकल ट्रेन में चल रहे हैं तो मार्निंग में पीकार होता है उस समय ट्रेन में गुशना ही मुश्किल होता है आपनी कैसे पहुंचता है यह वो खुछ जानता है अगर आप सिटी बसेस में से चल रहे हैं तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है कि रोड में बहुत ज्यादा ट्राफिक होता है और इसी तरीके से अगर आपको प्राइवेट वेहिकल है तो भी आपको बहुत प्रेसानी होती है मैंने मंबई में कस्टम विभाग में दिसंबर 85 में नोकरी जोइन की थी शुरू में हम लोग चंबूर में रहते थे चंबूर से मौनिंग में लोकल ट्रेन में यात्रा करके आफिस पहुंचते थे उसके बाद भांडूप में ट्रांजिट अकॉमेंडिशन मिल गया वहां से मौनिंग में ट्रेन में तेन से ही यात्रा करते थे बाद में एरपोर्ट की पोस्टिंग हो गई तो एरपोर्ट के लिए इस्टाप बस हमारी कालोनी के बाहर आती थी उससे जाया करते थे वो बस वाया तिलक ब्रिज दादर वाला तिलक ब्रिज उसके बाद सिर सेहनावावन माहीम होते वे गती थी बाद में वो बांदरा के बाद फिर हाईवे पकड़ करके एरपोर्ट के अंदर गुशती थी कभी कभी वो बस कलीना हो करके भी आया करती थी अगर बस छुड़ जाती थी तो टेक्सी से जाना पड़ता था यह मैं बात बता रहा हूं 86 से 88 तक की 88 के बाद जब फिर से कस्टन हाउस में पोस्टिंग हो गई तो या तो स्कूटर से नहीं तो ट्रेन से ड्यूटी करने जाया करते थे उसमें वडाला से ट्रेन पकड़ते थे और बाद में जाकर करके वीटी में उतरते थे उसमें लोकल इस्ट्रेशन का नाम वीटी हुआ करता था बाद में उसको सीस्टी किया गया चत्पती सिवाजी टर्मिनस इस्कूटर से जाने के लिए वडाला से जो चार रास्ता है सीवडी के तरफ जाता है उदर से जाया करते थे नब्य में दुबारा फिर से एरपूर्ट की पोस्टिंग हो गई फिर वही बस या फिर टैक्सियों का सहरा रहना पड़ता था लेकिन उस समय मुंबई में डबल डेकर बस चला करती थी क्योंकि और बिज नहीं हुआ करते थे फ्लाइवर नहीं हुआ करते थे चोंड जो आइवर नाइटी फाइव में रिए नांटी से नांटी टू तक एरपूर्ट पे ड्यूटी रही उसके बाद फिर कश्टाम हाउस कारवो कंप्लेक्स जाइवी ड्यूटी करते रहे रिए नाइटी फाइव में शिवशेना की गवर्मेंट आई और नितिन मुंबई से पूना के लिए नया एक्स्प्रेस बनाया इसलिए मुंबई से पूना जाना आसान हो गया इसके अलावा उन्होंने मुंबई में काफी फ्लाइवर बनाने शुरू किये और आज की तारीक में मुंबई के अंदर जे ये फ्लाइवर लाल बाग वाला फ्लाइवर उसके बाद दादर का फ्लाइवर उसके बाद साइन का फ्लाइवर ऐसा इधर से बनाया गया तो आना जाना थुड़ा आसान हो गया 2006 में मेरी पोस्टिंग नवाश्यवा गुई उस समय नवाश्यवा जाने के लिए या तो आप अपनी गाड़ी से जाएए खुछ चलाएए गंटे या दो घंटे के ड्राइव होती थी आदमी कमर तूड जाती थी और दूसरा रास्ता ये था कि आप बडाला से ट्रेन तरिये बेलापूर से जो एस्टी की बस चलती है उरन के लिए उसमें बैठिये अब फिर जाकर के आप नवाश्यवा पहुंच सकते थे वो भी एक कोई जगह है थी जहां से वो बस मुड़ जाती थी और उरन की तरफ चले जाती थी आज की डेट में मुझे उसकी जगह का ध्यान नहीं आरा कुछ फटा बोला करते थे उसको पूरन फटा बोला करते ते जहां पूरन पूटा इ वो लिया करता था और उसके बाद हम नवाश्यवा कस्टम हाउस पहुचते थे दूसरा तरीका एक और भी था कि आप जुई नगर उतरिये जुई नगर से बाहर निकलिए वहां पर शेरिंग में जीप मिलती थी उसमें बैठिये और फिर आपको नवाश्यवा कस्टम लांच हुआ करते थे कस्टम हालों के लिए वह फ्री हुआ करता था उसमें बैठिये और वह नवाश्यवा आपको पहुंचा दिया करता था तबी भी उसमें करीब एक घंटे लगते थे का रिजनिंदे के दिनों में फो लांच भाउच कि है दख्तकी है सी चलता था तो अगर कहीं भी रहते हैं तो आपको पहले वाट्याटरोट पे उतरना पडेगा उसके बाद वहां से अपको ब्लक्र से पहले भाउच सवा कर जाना पड़ेगा यह टैपक्सी से वह सब तो यह तमाशा हुआ करता था मतलब अगर आपको दस बज़े या साड़े नौ बज़े नवा शेवा पहुंचना है तो आप घर से करिम से कम साथ बज़े साथ बज़े साड़े साथ बज़े निकलिए तब जाके आप महां पर आराम से पहुंच सकते हैं कुछ लोग ऐसे जब ऑफिस बंदोता था तो घर आते जाते उसमें आड़ बज़ आते थे बसेज भी होती थी बस आपको करून के बाहर से मिलती थी चाहिए टाइम से उसको पकड़िए और वो फिर आपको नवाश्यवा पहुंचाया लोती थी उसमें काफी आफिसर लोग नवाश्यवा क पुस्टिंग अवाइड करते थे तो कि आने जाने का टाइम बहुत खराब तो करीब पांच घंटे बरबाद हुआ करते थे आप साड़े नौ बज़े से लेकर के छे वेज़े देडूटी करिए यानिके साड़े आर्ट गंटे और उसके बाद साड़े साथ गंटे और उस पुसे में सीवडी जो टिंबर पांड सीश्टय भी से बोलते हैं यहां पर मैंने डूटी की है 2018-1994 में डूटी प्रते हैं वहां से नवाश्यवा के लिए कोई एक ट्रंसर्बर ब्रिज बना रहे हैं लेकिन वो कब बनेगा कब नहीं बनेगा इन्वारामेंट क्लिरंस मिलेगा या नहीं मिलेगा ये सब चल रहा था कि 2018 के आसपास और 2016 में 2018 2016 ऐसा कुछ है रडहेंदर मोदी की सरकार जब आई सेटर में तो इन्हों इस प्रोजेक्ट को वार पूटिंग पर लिया और वहां पर देखता हूं कर बना वेट हाँ हाँ 2016 में 24 इसंबर को मुद्य साब ने वहां पर इस ब्रिज का सिला नियास किया था और कल यहने के बारा तरीक को बारा जन्वरी दो अजार चोबिस को उसका उन्होंने उद्गाटन किया है यह प्रिज साड़े सोला किलो मेटर पानी के उपर है और टोटल इसकी लेंथ है 21.8 किलो मेटर यहने के करीब साड़े पांच किलो मेटर यह जमीन पर है इसको जाने के लिए अगर मंबई से आप जाना चाहते हैं तो आप फ्रीवे में पहले चड़िये और उसके बाद वहां से एक रास्ता जाता है वहां से आप ब्रीज के उपर से जा सकते हैं इस ब्रीज को बनाने में करीब अठारा हजार करोड रुपया खर्चा हुआ है और इसकी ब्रीज के उपर जो स्पीड लिमिट है वह 100 किलोमेटर है याने कि आप सिवडी से जहां ने वह ब्रीज शुरू होता है वहां से नवाशवा अब आप 20 मिनट में पहुँच सकते हैं पहले दो गंटे लगते थे अब 20 मिनट में आप पहुँच सकते हैं इस ब्रीज पर टॉल कलेक्शन के लिए आपको कहीं पर टॉल नचेंप रुखना नहीं पड़ेगा आपको को एक स्टिकर दिया जाएगा और आपका जो 200 रुपिया वन वे हैं वह आपके एकाउंट से कट जाएगा अगर आपको रिटर्न जर्नी का भी लेना है तो 345 रुपए का सैथ रखा गया है कुछ ऐसा है अगर आप साल भर महीने भर का आप लेना चाहते हैं तो मुँदैसर कुछ है कि इस ब्रिज की वझा से कि मुंबई से चोंप नवा शावा जाने वालों को मुंबई से जो नई मुंबई में इंटर्नेस्लल एरपोर्ट बन रहे से वहाँ जाने वालों को पूना जाने वालों को गोवा जाने वालों को और सौथ इंडिया जाने वालों को काफी शुबदा होगी पहले आपको अगर पूना जाना है तो अगर आप बीटी से स्टार्ट कर रहे हैं मैं सौथ बंबे की बात कर रहा हूं से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको प्रिवे से पहले चंबूर के पास में उतरना पड़ता था उसके बाद वासी क्रॉस करो वासी क्रॉस करने के बाद में च्च्रेट आगे जले जाओ बेलापूर बेलापूर से पन्वेल से आगे आपको जो एक्स्प्रेस है रास्ता मिल जाएगा तो इस रास्त सेowner जाने के लिए बहुत तकलीफ होती थी मैं आपको मैप से दिखाता हूं कि यह जो हार्बर का जो ब्रिद बनाया इन लोगों ने कैसे बनाया है और इसका कैसा इस्ट्रक्चर दिख रहा है दिखाते हैं आपको कि यह देखिए यह सिवरी पॉंड टिम्बर पॉंड जहां से यह शुरू हो रहा है यह बिगनिंग इसकी यहां से शुरू हो रहा है और इसका अगर मैं बढ़ा करूं तो आपको समझ में आएगा यह देखिए यह इस्टन फ्रीवेग जो चाय किम्सेट उंड़ के पास मेंसे शुरू होता है अगर आप बंबई से आ रहे है तो आपको ऐसे अना पड़ेगा यह है यहां से शुरू यह बढ़ेंगे आपको उपर चड़ना पड़ेगा और यह आप चले हैए ऐसा पूरा सिवडि आ गेया अब यहां से इन्हों ने क्या किया है ंढाइवर्जन दिया है यह देखियर हूआ और यह फिर हर्बर कारो हो गया अब यह चलू हो गया यहां पर पर मेंग्रों मेंग्रों पार्क है सिभा आप यहां सब्सक्राइब अब यह वीज्ट यहां से शुरूप होला है कि अए और तो यह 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 यहां पर क्या है देखो यह ट्रॉम्बे है टाटा पावर प्लांट वहाँ पर है उसके बाद से निकल रहा है इधर यह एलेफंटा केव है यह एलेफंटा केव है इसके बाद यहां से यह जा रहा है देखिए से अब यहां पर आकर के लैंड हो रहा है कौन सा यह देखिएans के यहां पर करके लैंड हो गया यह यह चिर्ने गाओं है यह performs यहां पर आकर के यह मैं हूं हुआ कि यह चला अब यह यह जो रोड है इधर वाला यह वाला जो रोड है यह पूरा की दरब जाता है तो आपको आप पन्विल की तरब नहीं जाना पड़ेगा आप सीधा इधर जाएए और उसके बाद आपको जिदर भी जाना है यह देखिए पूरा रास्ता बना हुआ है यह देखिए पूरा रास्ता बना हुआ है यह इन्होंने बना दिया है वहां से वापस अगर आना है देखिए वापस आने के लिए यहां से वापस आये और पिर यह ट्राश्पर लिंक में आये और यहां से आलें के बात यह देखिए यहां से आप इधर चले जाई है नहीं तो उधर चले जाई है यह जो चंबूर साइड से जो लोग बाग आ रहे हैं फ्रीवे से वह यहां पर आ करके इधर से जॉइन कर सकते हैं पहले हम लोग इधर से जाया करते थे यह देखिए यह रास्ता है पूरा देखिए फ्रीवे और यह जाकर करके चम्बूर में लाइन करता था यहां पर यह लाइन किया देखिए यह ऐसा फिर यह मुदी साहब ने बंबई के लोगों को बहुत अच्छी सोगात दे दिये बहुत अच्छी सोगात दे दिये मैं तो बोलता हूं कि मुंबई का ट्राफिक की प्राउब्लम इस वज़ा से शायद अब बहुत ज्यादा इस हो जाएगी है यहां पर यह बता देना चाहता हूं कि मुंबई का जो डॉक्स है उसमें कंजेशन बहुत हुआ करता था इटीज नाइंटीज में उसी लिए राजी गांदी गिवर्मेंट ने पूड बनाया था और वहां पर ऐसा हुगा था अब मैं आपको बताता हूं कि मोधी साहब ने बोला क्या जब यह बाज़न हुआ तो मोधी साहब ने क्या बोला थोड़ा से उसके बारे में देख लेते हैं इस ब्रिज का नाम अटल सेतू रखा गया है और मोधी साहब ने क्या बोला इसके बारे में यह देखते हैं कि मोधी ने जो विजिटर बुक है उसमें जैसरी राम लिखा यह पंचवटी की बात है यह है देखें कि दिखाता हूं मैं आपको एक मिनुट कि मोधी लिख रहे हैं प्र बार्म ब्राम ऑध इस्पक्र द्रिल्यृरी वाजपे शिवरी नवाष्यवा अटल सेतू इं नहरास्तू ओंधू प्याम थे नाव्राइट बिच ग्ठाव जूद्ट अल्सेतू आंतल सेतू इंदू इसके लिजिए परूदेट उन्सेटू इंद़ सेडिया इंडेय reduce the travel time from Mumbai to Pune, Goa and South India, देखिए, यह है साहब, यह इनागरिशन हो रहा है, और देखते हैं तोड़ा कुछ, यह मिलता है तो, देखाते हैं, एफ आए आए, उह मिलता हैं, अम亦ारिशन हो आए, यह मिलता हैं, यह पिलता हैं, तो आह रहते हैं, पर्णिक्त करें पंधर्ण करेंज देने ने टर्च एर्या ग्रीटेटरी प्राफ यहीं प्राइव और विंडियोंग प्रीश टेटन इस थू जू प्रॉटने इस यह एंवाराओ ने प्राइब टॉट प्राइव पैंचेंड है a commute time for people in Mumbai so of course this the starting point is savory and it goes to Chirle in Mumbai and it reduces a commute time significantly for people in fact right now it takes over two hours for somebody to reach you know Mumbai from Navi Mumbai but that travel time will be reduced significantly down to 20 minutes so that is of course being seen as one of the major sort of advantages of this new sea bridge in fact the original route was 38 kilometers you know a passage of 38 kilometers had to be traversed by commuters and it took you know close to two hours to reach from savory to Chirle and 61 minutes to reach Navi Mumbai from Mumbai but now it will take only 20 minutes so that is of course the big advantage but also Vasudha remember that this is in a sense a huge boost to connectivity at large it changes the landscape of Mumbai because it has all the major points in the vicinity you have Varli you have the Mumbai port you have Kolaba you have the upcoming international airport in Navi Mumbai you have the Jawaharlal Nehru port so of course these points are extremely important for commuters as well you can expect a boom in the in the real estate sector as well given the fact that now townships what are you here from which the in the real estate sector as well given the first and the third and fourth in the real estate sector as well i will look at about how much you can expect the same beautiful the same here from Mumbai कि यहां देखते हैं किसे रखता है कि यहां देखते हैं कि यहां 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 उड़ सको घपकेशा है हुआ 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 है मुंबई काया कल्प हो गया है मैं तो यह बोल सकता हूं मुझे बड़ी खुशी है ठीक है जब मुंबई वापस जाओंगा तो मैं भी इस रूट पर इस पिर्श के उपर जाने कुशिश करूँगा अब दो काम रहे गया है है में इस ब्रिज को स्याइड से डाधर के सरफ से लिंक कर दो फिर बाद में जो ब्रिज बनाए है वरली रली से नरिंवन पइंट को बी लिंक करो और दूसरा वाला यह है कि जो बांदरा से और वर्शोवा तक को भी लिंक करो तो मुंबई का ट्राफिक बिलकुल कम हो जाएगा और मुंबई के चारो तरफ नई मुंबई तो एक बना ही है इसके अलावा जो उलवे से लेकर करके नवाश्यवा का जो इलाका है वो भी डिवलप करेगा और वहाँ पर भी रियल स्टेट बूम करेगा वहाँ पर भी काफी लोग बग आना जाना शुरू करेंगे और वहाँ के उस इलाके के भी उन्नति होगी तो यह एक ऐसी खबर थी जो इतिहास के पन्नों में स्वर्ण अक्षरों से लिखी जाएगी जिसके बारे में आपको बताना जरूरी था मैं अभी यहां पर अपनी वाड़ी को विराम देता हूं मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और बुद्धे के साथ तबते के लिए आप इंदिजार करिए मेरे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्क्राइब करिए नए वीडियो पाने के लिए बेल आइकन दबा दीजिए धन्यवाद मस्ते